क्लाश देश विडियो तो चेप्टर एकोनोविक्स थ्री एग्रिगेट डिमाड इज कांट्यूनु कॉंपोनेंट साब एडी यह ले ले लास्ट वीडियो में आपने समझा था कि टू सेक्टर क्लोजड इकोनोमी में क्या-क्या फंसंस होते हैं सेकिंड मन देखते हैं थ्री सेक्टर क्लोजड इकोनोमी तो उसमें दोनों सेक्टर सेम होंगे टू सेक्टर क्लोजड इकोनोमी के बट इसमें थर्ड बन और एड किया गया है तो फ्रस्ट बन हाउसओल्ड सेक्टर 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 एंड थर्ड बन गवर्रमेंट सेक्टर तो हाउसओल्ड सेक्टर प परचेज आप goods for purpose of investment यह दोनों यहां पर भी हम समझ चुके हैं तो यह three sector में भी यह दोनों include हैं third one government sector तो three sectors होगे देखे त्री sector close to economy वह हाउसिल्ड sector, producer sector, government sector government sector includes it makes public consumption expenditure तो government ऐसे expenditure करती है जो public conditions के लिए होते हैं किव 74 डिफेस डिफेस मतलब ढर्मी की जतने वी खर्च होंगे के वेपंस पर्चेश करनाे वह सारे खर्च होते हैं डिफेंसी के लिए रोड्स और ब्रिज बनाने के खर्चे होते हैं गुवर्मेंट सेक्टर के लिए अब इसका कुशन इस तरह बनता है कि एडी उकल सी पिलस आई पिलस जी जी इसमें और चुड़ जाता है तो देखते हैं अब एडी इंडिकेट था एग्रिगेट डिमांड सी इंडिकेट हाउसवोल्ड कंजप्शन एक्सपेंडिचर आई के इंडिकेट कर रहा है प्राइवेट इंवेस्टमेंट इंडिकेटा अच्छै वेस्ट एक्सपेंगेट इंडिकेट को हैं गयारई जान सी कीग इंडिकेट हाउसच।